अव्यक्त शिक्षाओं का अन्मूल ये खजाना हर दिल पे लिख दिया है जिन्दगी का अफसाना ये श्रंखला सर्वात्माओं के पेता परमात्माश्यव के द्वारा उचारित महावाक्यों के संकलन पर आधारित है अम शांती कॉर्लिवोर स्टूडियो द्वारा प्रस्तुत अमुले रत्न में आप सभी का हार्दिक स्वागत है इस कालियोगी दुनिया में प्रतेक मनुष्यात्मा अपनी तमू प्रधान अवस्था में है प्रतेक मनुष्य में कमी कमजोरियां वो विकृतियां है और इसे लिए संगम युकपर स्वयम परंपिता परमात्मा आकर हमें विकारों से मुक्त कर बेदाग हीरा बनाते है परन्तु देखा जाता है कि अकसर इनसान इस कल्युग की माया में इतना भ्रहमित हो जाता है जो से सही और गलत सच और जूट की पहचान नहीं रहती और वह अपनी ही कमी कमजोरियों को अपनी शक्ती समझ लेता है उनकी पैरवी करने लगता है इस माया जाल को तोड़ने की सहज विधी क्या है आज हम इश्वरिये महावाक्यों द्वारा जानेंगे और इन महावाक्यों के इस पश्टी करन के लिए हमारे मद्दे है प्रजापिता ब्रहम्भा कुमारिस इश्वरिये विश्वित्याले के वरिष्ठ राजयोगी शिक् प्रमात्मा कहते हैं लक्षे सभी का नंबर वन का है, लेकिन लक्षन नंबर वार हैं, तो लक्षे और लक्षन दोनों में अंतर क्यों है? ज्यानदाता बाप भी एक है, योग की विधी भी एक है, दिव्यगुन धारण करने का, सहज प्रत्यक्ष प्रमान, साकार ब्रम्भा बाप भी एक है, सेवा के साधन और सेवा की विधी सिखाने वाला भी एक है, मुख्य बात है, पढ़ाई और पालना, दोनों ही देने वाला एक और एक नंबर है, फिर भी प्रत्यक्ष जीवन में लक्षन नंबर वार क्यों? पर सब लक्ष और लक्षन की असमानता का मुख्य कारण क्या है? परमात्मा जब बच्चों को लक्ष देते हैं, तो लक्ष के प्रमान उनके जीवन में लक्षन भी आने चाहिए, लेकिन सब कुछ एक होते भी, परमात्मा एक है, ब्रम्ह बाबा हमारे आगे एक जैम्पुल एक है, एक जैसी पालना है, एक जैसी पढ़ाई है, लेकिन नं अच्छ एक होता है माला अगर बनाए जाती है तो आट की 108 की लक्ष भले सभी का बराबर एक सौवान है पालना भी एक समान है थोड़ा सा कोई न कोई अंतर लक्ष और लक्षण में रह जाता है तो परमात्मा कई कारण बताते हैं कि पुरसार्थी आत्माएं लक्ष तो बहुत मुझा लेती हैं लेकिन कहीं न कहीं परसेंटेज में लक्षण में अंतर आ जाते हैं पालना होते भी पढ़ाई एक जैसी होते सब कुछ प्राप्तिया हैं एक जैसे ही हर चीज की पालना पढ़ाई है फिर भी अंतर आता है क्योंकि लक्चन कहीं न कहीं कोई न कोई रूप में लक्ष के प्रमात्मा कहते हैं कि नंबरवार होने का विशेश आधार है एक ही शब्द पॉइंट पॉइंट स्वरूप को अनुभव करना दूसरा कोई भी संकल्प बोल वकर्म व्यर्थ है उसको पॉइंट लगाना अर्थात बिंदी लगाना तीसरा ज्यान की वधारणा की अनेक पॉइंट्स को मनन कर स्वप्रती वशेवाप्रती समय पर कारे में लगाना वस अब इन तीनों पॉइंट्स को थोड़ा सबश्ट करें पहले आत्मा जो पॉइंट है उस पॉइंट शरूप में इस्थित रहना इसके लिए हर एक नंबर वार है कितना समय वह आत्मिक शरूप में बिंदू शरूप में इस्थित रह सकता है दूसरा कोई भी द्रसे देख करके उसमें प्रशन उठते है या कितने समय में फुलिष्टा पॉइंट लगता है तिसरा जो बाबा के दुआरा इतने अच्छे अच्छे ग्यान रतन मिल रहे हैं, जो points मिल रहे हैं, उन points को मनन्चिंतन शरूप में कितना लाया? जितना उसने मननचिंतन करके शरूप में लाया है, उसका शरूप बना, कोई भी द्रसे देख करके पॉइंट लगाई और आत्मा पॉइंट है उस शरूप में इस्तित्रा, तो वो इस्तितिये पुरसार्थ उसको नमबर वन में ले जाता है, नहीं तो कहीं न कहीं लक्ष के प्रमान लक्षन में अंतर आ जाता है, तो परमात्मा हम सब को कह रहे हैं, नमबर वार बनने का कारण है, केवल एक पॉइंट सब्द के आर्थ स्वरूप में इस्तित होने में नमबर है, परमात्मा इसलिए कहते हैं कि, तो शब्द एक ही पॉइंट है, लेकिन तीनों स्व स्वरूप में लाना, इसमें नमबर वार हो जाते हैं, पर मुइंट है, कि समय पर स्मृति को स्वरूप में लाना, इससे क्या दात पार रहे हैं ? कोई ऐसे द्रस आ रहे हैं, ड्रामा के अंदर कोई सीन सा रहे हैं, तो हम उसी समय पॉइंट लगाएं, पुलिश टाप लगाएं, क्वेस्टन न उटे, जिसा क्यों हो रहा है, इसे नहीं होना चाहिए, कई प्रकार के जो प्रस्ट उट जाते हैं, माना पॉइंट को हमने लगा दिया, क्यान इसम्रत्ती में था, वो स्वरूप में आ गया, तो नंबर वन हो जाएगा, तो परमात्मा हम सब को कई कारन बताते हैं, कैसे नंबर वार बन जाते हैं, क्योंकि हर एक के आगे परिस्तितियां भी अलग अलगाती हैं, और हर एक की बुद्धी की विशाल ये रॉंग है, ये राइट है, ये अंधकार है, ये प्रकाश है, ये व्यर्थ है, ये समर्थ है, तो अंधकार समझते भी, अंधकार में रहना, इसको ज्ञानी वा समझदार कहेंगे, ज्ञानी नहीं तो क्या होए, भक्त वा अधूरे ज्ञाने, रॉंग समझते भी, रॉ अभाव संसकार के वशिभूत हो जाएं, तो इसको क्या कहा जाएगा? अभी जो आंतरिक स्थिती है कि ज्यान है, अंधकार का पता है, व्यर्थ का पता है, परन्तु फिर भी अंधकार में रह रहा है इंसान और व्यर्थ को ही जीवन में धारण कर रहा है, इस स्थिती को आप इतने की शक्ति की कमी है, कोई भी कार पटा चलता है, रांग है, नहीं करना चाहिए, लेकिन आत्मा, किसान की संस्कार के इतने आधीन है, जो संसकार प्रबल होने के कारण फिर से बैठ्थ करा देते हैं अवस्यक्ता है हम अपने पिछले जो संसकार कड़े बनते गए हैं उन संसकारों पर ध्यान दे अगर संसकार हमारे परिवर्टन हो रहे हैं तो ऐसे कोई द्रस आएंगे तो अपने आपको change कर सकता है कि नえ यह ग्यान नहीं कहता है यह समझ है तो ग्यान light होने के करा वो सहज पार कर सकता है लेकिन कई बार वो परवश स्थिति उससे गिलत करा देती है जो यसे कई बार कहतं है इंसान की मैं गलत करना नहीं चाहता परन्तु जब उनके संग में आता हूं, जो परिस्थिती आती है, तो अपने आप हो जाता है। कई बार ऐसे ही, अगर आज आप कोई किसी केदी से मिलें, उसके अनुभव पूचें, जो इतना दुखी है, परेसान है, उसका कारण बताएगा। केहता था कि मैं चाहता नहीं ता किना है सा कोई जोस आ गया, जो मैंने कर लिया, तो यह पर्वश इस्थिती वह उसमें कर पाया। और उसके बाद पाश्चाता पोता है। ज्यानित वात्मा परमात्मा उसको ही कह रहे हैं, जो समझता है कि ये रोशनी के अंदर अंधका नहीं आ सकता, अगर आ गया है तो मैं अपने आपको कंट्रोल करों, तो जो कंट्रोल कर लेता है, अपने आत्मिक सरूप में इस्थित रहता है, मालिक बन करके रहता है, उससे क कोई बेर्थ करम नहीं हो सकते हैं। और अटेंशन को थोड़ा सपष्ट करें। इसके कारण कोई अच्छी बात भी अगर कही जाती है। कोई अच्छी स्रीमात राय दी जाती है। तो भी वो व्यक्ति सुविकार नहीं कर पाता। इसलिए उस पर चल नहीं सकता। परमात्मा कहता है इस रूप में माया कहां सुक्ष्म रूप में प्रवेश करके आप पर वार कर रही है। डवल अंडरलाइन करो, यह चेकिंग है। कहीं भी सुक्ष्म में भी यह तो नहीं आता है, मैं तो समझता हूँ, मैं तो जानता हूँ सब कुछ। तो जब यह हैंकार आ जाता है, तब माया अटैक डरती है। पर मात्मा इसी से संबंधित कहते हैं कि माया के अती सुक्ष्म स्वरूप को जानने में भी धोखा खा लेते हैं। माया ऐसा रॉयल रूप रखती है, जो रॉंग को राइट अनुभव कराती है। है बिलकुल रॉंग, लेकिन बुद्धी को ऐसा परिवर्तित कर देती है, जो रॉयल समझ को महसूसता की शक्ती को गायब कर देती है। पसब इस रॉयल माया को थोड़ा सपष्ट करें। वर्तमान समय इसी रूप में माया वार करती है। ज्यानित व आत्माएं हैं, सब प्रकार की समझ है। लेकिन कई बार ऐसे रहल रूप से समझ का अविमान जो होता है, वो महसूस करने ने देता है। सबसे पहला वार जो होता है, जो हम कर रहे हैं। बहले दूसरे लोग समझ रहे हैं कि ये ठीक नहीं हो रहा है। जो चल रहा है ये ठीक नहीं है, लेकिन वो व्यक्ति जो कर रहा है, उसकी महसूस्ता की सक्ति को ही माया छेन लेती है। बहुत सुंदर मिसाल दिया। जैसे कोई जादू मंत्र कर दे किसी को उपर, तो उसकी बुद्धी काम नहीं करती है। जो चल जैसे ही कई ग्यानितु आत्माएं चाहनती है, ये मैह हैं राइट है, ये रांग है ये राइठ्ध है aniहीं कराया हैं। लेकिन में गलत कर रहा हूं ये महसूँझता खतम हो जाती है। ये राठ्ध है जान्ते हुए भी वो कर रहे हैं। मैं तो अब मेरी समझ से बिलकुर राइट है! लेकिन जहां पर कोई भी डिस्टर्ब्गेंस पोरही है, जहां पर स्रीमत की अवग्या हो रही है, जहां पर परमात्मा का नाम बद नाम हो रहा है, वहाँ पर अपने आपको परिवर्तन करना चाहिए, महसूस करना चाहिए इसके लिए परमात्मा कहते हैं, डबल अंडलाइन करो और अंडलाइन करके महसूसता की सक्ति के आधार से जो गलत है उसको गलत करके उस पर जीत प्राप्त कर लो तो माया रायल रूप में आएगी और रियल को ही समझेंगे कि ये ठीक है ये नहीं ठीक है, रियल को ही समझने सकते हैं पर मात्मा कहते हैं कि होगा बिलकुल रॉंग लेकिन माया की चाया के वशिभूत होने के कारण रॉंग को राइट समझते और सिध करने में माया के सुप्रीम कोट का वकील बन जाते है तो वकील क्या करते है जूट को सच सिद्ध करने में होशियार होते है सच को सच सिद्ध करने में भी होते है लेकिन जूट को सच सिद्ध करने में होशियार होते है दोनों में होशियार होते है इसलिए पर्मात्मा अटेंशन को डबल अंडरलाइन करा रहे है बिना अटेंशन के कोई चेकी नहीं कर सकता है अगर कोई थोड़ा भी होता है कि मैं समझदार हूँ मैं सबसे अच्छा ग्यानी हूँ मैं अनुभवी हूँ मेरा अच्छा योग है तो वो जल्दी से चोटी-चोटी भूलों को महसूच नहीं कर पाता जहां रांग है उसी में ही वो समझता मैं राइट हूँ और पर उस राइट को सिद्ध करने के लिए वो जिद्ध करता है तो परमात्मा के रहे हैं जैसे आजकल के वकील लोग अगर कोई केस को जीतना होता है तो जूट को सत्य सत्य को जूट सिद्ध कर देते हैं उसके लिए बहुत सारे उनके पास तर्क की पॉइंट्स होती है तो माया भी ऐसे वकील बना देती बच्चों को जो जूट है गलत है समझ रहे हैं लेकिन उसको राइट सिद्ध करने के लिए अनेकों पॉइंट्स दे देते हैं यह है यह है यह है यह है परमात्मा की जो स्रीमत है उस स्रीमत की वज़ाए अपनी बुद्धी की मत को परियोक करके जो नहीं करना चाहिए वो कर बैठते हैं इसलिए परमात्मा कहते हैं, अंडलाइन करो. और कई पर ऐसा देखा जाता है कि परमात्मा के महावाक्यों को ही वो अपने तरीके से प्रस्तुत करते हैं. हाँ उसका ये सोचते हैं, बाबा ने तो ये कहा है, बड़ों ने ऐसे कहा है, उसके पीछे जो उनका भाव रहा है, उनके पीछे जो उनकी से धांत रहे हैं, उस पर ध्यान नहीं देते हैं. इन बड़ों ने ऐसे किया है, उन्होंने ऐसे कहा है, उस बात को लेकर के अपनी ब बाप की चत्रचाया में अपने को विशेश मन बुद्धी को इस चत्रचाया के सहारे में लाओ क्योंकि मन में नेगेटिव भाव और भावना पैदा करने का विशेश माया का प्रभाव चल रहा है और बुद्धी में यथार्थ महसूसता को समाप्त करने का विशेश माया का कारे चल रहा है यही दो बाते नुकसान कर रहे हैं एक तरफ अगर बड़े कोई सारा देते हैं जो निमित हैं वो समझते हैं कि ऐसे करना चाहिए ऐसे होना चाहिए यह जो कह रहे हैं यह किसी की सुनी-सुनाई बातों पर कह रहे हैं यह जो राय दे रहे हैं यह ठीक नहीं है तो अपनी बुद्धी की जो समझ है नगेट्यू बातों को सोचने की जो अंदर-अंदर सक्ति आ गई है नगेट्यू बातावन है नगेट्यू माया का राज्जी है उसके बीच में उस नगेट्यू को परक नहीं पाते हैं और महसूस्ता के सक्ति खतम है कि ये गलत है ये नह इसलिए परमात्मा हमारा ध्यान किचवाते हैं कि ऐसे समय पर जब चारों तरफ नगेटि वाता बरन है, माया का प्रभाव चल रहा है, ऐसे समय पर अपने बच्चों को सेफ करने के लिए परमात्मा की चत्रचाया में रहो, सेफटी का साधन है, मैसुष्ता की सक्ति को प्रमात्मा इसलिए कहते हैं कि मन और बुद्धी के ओपर प्रभाव नहीं पड़े, इसके लिए पहले ही सेफटी का साधन विशेश अपनाओ, वो विशेश साधन है, बहुत सहच, एक ही पॉइंट शब्द, कहते रहते हैं, हाँ, मैं आत्माबिंदु हूँ, जोती बुद्ध शब्दमा इसलिए के बच्चन पेशटी के साधन बटाते हैं और बहुत सुन्दर सहच सेफटी का साधन खुमाणे स की अपने पॉइंट सरूप में इस्थितर हैं, मैं आत्माबिंदु हूँ तो एक हम अपने पॉइंट सरूप में स्थितर हें दूसरा कोई ही बात हो रही है उसको point लगाएं क्योंकि अगर point नहीं लगती है तो उन बातों का हम बहुत बड़ा विस्तार कर देते हैं और कोई भी बात का अगर विस्तार किया जाता है तो छोटी सी बात बहुत बड़ा रूप ले लेती है इसलिए परमात्मा कहते हैं ना आश्चरी की मात लगाओ नो question mark लगाओ सिर्फ अगर विजयी बनना है सेफ रहना है तो बिंदू point लगाने का अभियास करो एक point सरूप में इस्थित रहने का अभियास हो आत्मिक सरूप में इस्थित रहने का और दूसरा कोई भी बात का विस्तार कहने की वज़ाए उसको फुलिश्टाप लगाओ आश्यर की मात्रा नहीं लगाओ पर मातना कहते हैं कि सीजन है जूट सच सिद्ध होने का और जूट सत्य से भी सपष्ट और आकर्शन वाला होगा जैसे आजकल का फैशन है ना जूटी चीज कितनी आकर्शन वाली होती है उसके आगे सच्चे की वैल्यू कम हो जा है रियल सिल्वर काला हो जाएगा और वाइट सिल्वर सदा चमकता रहेगा तो आकर्शन वाइट करेगा या रियल करेगा वर्तमान समय तो आर्टिफीशल के दुनिया ही बन गई है कई चीजे ऐसे लगती है रियल उसके आगे कुछ भी नहीं है आर्टिफीशल चीजे नक पाम्प माया का राजी चल रहा है। ऐसे समय पर जब चारों तरफ से लियल जो सत्य है उसको दबा दिया गया है। जूट का राजी चल रहा है। आप बच्चे जूट से बचना है तो बहुत अटेंसा रखो। नहीं तो माया कहीं न कहीं आप से गिलतकारी करा देगे। दूसरा है पहचानना। जानते ज्यादा हो, पहचानने में कभी गल्ती कर देते हो, कभी राइट कर देते हो। थो एक है जानना, एक है पहचानना, थोड़ा सपष्ट करें से. कि जब हम जानते तो हैं सब कुछ, कि ये माया का राज है, माया जूट को सत्य को जूट कर रही है, जानते हैं, लेकिन अगर पहचान लिया, तो हम सेफ हो सकते हैं, इसलिए परमात्मा कहता है, पहचानना वाना, अपने आपको उस बात से किनारा कर लेना, बचा लेना, जानन अलग चीज हो गई, जानते सब हैं, पूरा ग्यान हमारे पास है, लेकिन उस शक्ति जो आजाए, वो पहचान जाएंगे, इससे क्या-क्या नुकसान होने माला है, कहां धूखा मिलने माला है, तो उस पहचान के आधार से हम अपने आपको सेफ कर सकते हैं, इसलिए परमात्मा कहते हैं, जानते हो, नौलेजबुल हो, माया तमुगुन अपना दिखा रही है, प्रकर्ती अपना तमुगुन दिखा रही है, चारों तरफ आटी फीसल का राज्य है, ऐसे समय पर सिर्प जानो नहीं, लेकिन पहचान करके अपने आपको सेफ कर लो, परमात्मा आगी कहते हैं कि अभी तो फिर भी बाप थोड़ा-थोड़ा रहम करता, थोड़ा-थोड़ा कदम उठाता है, लेकिन फिर क्या और क्यों, कोई नहीं सुनेगा, ऐसा नहीं वैसा, ये वकालत नहीं चलेगी, जज बनो, माया का वकील नहीं बनो, मजा बहुत आता है जब वकालत करते ह अनुभवी तो सब हो ना, अनुभव होता है ना, सुन-सुन कर साक्षी हो, हर्शित होते रहते हैं, अच्छी तरहां से समझा परमात्मा अपने बच्चों को वकील नहीं बनाना चाहते हैं, जज बनाना चाहते हैं, जज को राइट और रांग क्या है, जज को वकालत करने वाले तो अपने आपको बहुत सिद्ध करते हैं, अपनी बात को सिद्ध करने के लिए बहुत सारे आर्ग्यूमेंट करते हैं, तो पार्मात्मा कहेते है, पार्मात्मा भी अपने बच्चों की वकालत देख कर के कयी बार मुस्कराते है जाएत और रांग की समझ होते हुभी वसिद्ध कर रहे हैं इस लिए पार्मात्मा कहते हैं बच्चे स derivative payt िग zucchini करो factor usually यह मुझे करना है, यह मुझे नहीं करना है, यह होना चाहिए यह नहीं होना चाहिए, तो जितना हम जज्मेंट करने माले जज़ बन जाते हैं, उतना हम अपने आपको सेफ कर सकते हैं, हमें अपने आपका जज़ बनना दूसरे का नहीं, वकालत भी हम अपने आप कर रहे हैं यह नहीं करना चाहिए। सब कुछ वकालत करके अंदर से जानते हैं गलत है लेकिन उपर से हम अपने अभिमान के कारण, अपने आपको हुसियार, समझदार समझने कारण सिद्ध करते हैं। तो परमात्मा कहते हैं बाप मुस्कराता है और यही राय श्री मत देता है कि अभी वकील नहीं बनो लेकिन जज़ बन करके खुद नियने लो और अपने आपको राइट पत्पल ले आओ। तो सेफ हो जाओगे नित भी धर्मराज ज़ज बनेगा उसके आगे तो किसी की नहीं चलेगी। को समान बनाने के लिए हमें एक पॉइंट स्वरूप स्थिती में स्थित रहना है, व्यर्थ संकल्प, बोल और कर्म पर फुल स्टॉप अर्थात पॉइंट लगाना है और ज्यान और धारणा के विभिन पॉइंट्स को सदा स्वप्रती व सेवाप्रती कारे में लगाना है पर मात्मा ने कहा कि हमें माया वप्रकृती के भिन भिन सुक्ष्म वर रॉयल रूपों को यथार्थ समझ कर स्वयम पर डबल अटेंशन रखना है तरश्कवाज के महावाक्यों से संबंध दे दिया आपके मन में कोई भी प्रेशन है तो आप हमें एमेल कर सकते हैं अगले अपिसोड में एक और अव्यक्तवाणी के साथ आप सभी के समख्षम फिर हाजिर होंगे तब तक के लिए लेते हैं इजाज़त उम्शान्ति मुख्यसार पॉइंट शब्द को तीन रूपों से स्वरूप मिलाओ और सेफ रहो एक पॉइंट स्वरूप को अनुभग करना दो व्यर्थ संकल्प बूल और कर्म को पॉइंट लगाना तीन ग्यान कीवा धार्ना की पॉइंट्स को मनन कर स्ववा और सेवा प्रती समय पर कार्य में लगाना सीजन को पहचानो, माया के सोरूप को पहचानो, तमोगोन प्रकृती के भिन भिन रंगत को पहचानो, चाहे कितना भी बड़ा, मोटा, हैमर लगाए, लेकिन खंदित नहीं होना, जड मोर्ती भी खंदित हो जाती है, तो पूजा नहीं होती, उसको पत्थर मानेंगे, मोर्ती नहीं मानेंगे प्रमा कुमारीज इश्वरिय विश्व विद्यार लेके सेवा केंद्रों पर क्लास में नियमित रूप से चलाने के लिए गौडलीवूर स्टूडियो से संपर्क करें